हेलो वरीवन वेलकम बैगेन आज किस वीडियो में हम डिसक्स करने चल रहे हैं एकाउंटेंसी से रेक्टिफिकेशन ऑफ एर्र का टॉपिक एक ऐसा टॉपिक जो नॉबंबर टेंट के लिए डेफिनिटली बन सकता है है टेंट मास के लिए ऐसा क्यों बोला हूं सर तो दो को बहुत ही सिंपल है जब भी मैं आपको कोई टॉपिक बता रहा हो तो है हमें मालूम है रेक्टिफिकेशन इंट्रियम कर लेंगे सस्पेंस एकाउंट में शो करना आ गया कब सस्पेंस एकाउंट ना लिखके पीलन एड्जेस्मेंट लिखते हैं ये भी हैं समझ गए बट फर्स और फॉल हमें को आइडेंटिफाई कर रहा होगा कोशन पू में एक्जामनेशन कॉपी में प्रिपेर कर रहे होंगे तो कौन-कौन से से पॉइंट है जो आपको कंसीडर करने चाहिए तो जरा स्टार्टिंग करते हैं सबसे पहले पॉइंट से 10 मास का क्यूं जरा देख लो सबसे पहले में 2019 रिसेंटली जो एक्जामनेशन हुआ जो खर्च करना पड़ता है क्यों ऐसा बोल रहा हूं क्लास 11 में जब आपको रेक्टिफिकेशन पढ़ा जाता है बड़ाई बेसिक सा बता दिया तो यह कम हो जादा कर देना जादा हो कम कर देना सस्पेंस एकाउंट का प्लग कर देना जब कुछ ना पता हो और कास अंडर कास बट सीए में आने के बाद आप कोई चीज समझ आ गई है कि हमें ये भी करना होगा तो टॉपिक है आफ्टर फाइल एकाउंट फोर मास के लिए नमबर 2018 के लिए बात की जाए तो यहाँ पर टॉपिक बना था 10 मास का रेक्टिफिकेशन से 10 नंबर का कोशन पूछा गया थ अभी इस 10 नंबर में टॉपिक क्या था सर अगेन आफ्टर फाइनल एकाउंट प्लस यहाँ पर सस्पेंस भी प्लक करा गया था बहुत सारे टॉपिक ऐसी थी जहाँ पर सस्पेंस एकाउंट भी पूछा गया था रेक्टिफिकेशन सा सबसे बड़ा प्लस पाइंट क्या ह एक्जामीनर के पास या जो आपका पेपर डिजयन कर रहा उसके पास सबसे बड़ा प्लस पाइंट यह है ना कि वह आपके पूरे कोश्चन में अगर उसे फोर मार्स में देना है वह फोर ट्रांजिशन देगा और यह सिंपल होगा बट अगर उसे टैन माक्स में देना है तो 10 ट्रांजिशन और डिफरेंट भी हो सकते हैं जब तक कोशन की केटेगरी ना बदल दे कैसी केटेगरी वे डिस्स करूंगा उसको भी अब में 2018 की बात कर लेते हैं यहां पर यहां पर आया था अगे फूर मास का और यहां बहुत ही नॉर्मल सा था बट अब मेरी बात को पेपर उठाके दिया और साफ बात थी उस टाइम पर रोयल्टी जॉइंट विंचर डेप्रिशेशन का पूरा टॉपिक और अलिक आपकी जो टॉपिक अब एक्स्क्लूड हो चगे हैं वो सब प्लक कर दिये गये थे अभी देखो नॉमबर 2018 जब सेकेंड पेपर बना तो यह हमें जरूर करना होगा अब आती बात नॉमबर की जब आप अटेंट देन जारो 2019 में अगेन बोलूँगा आप यह बात दोहरा सकते हैं कि सर टेंड मार्क्स में डेफिनिटली बनेगा उसकी पीछे सबसे बड़ा रिजन इंसिटुट के पास तो टॉपिकर आप चेक कर टाइपस ऑफ कोशिन क्या होगा दोगों जब हम बात करेंगे टाइपस ऑफ कोशिन की कुछ बच्चे यह सोच रहोंगे जो अभी रिसेंटली एराउंड वन थाउजन लोगों ने नही फैमिली जॉइन करी है आप लोग का सपोर्ट सुपा मलब जबर्दस है एराउंड हम की बुक में जो एट एलेस्टेशन फॉर प्रेटल कोशिन है जिस जिस लाइन में आपको डाउट है उन सब का सेलूशन से वीडियो में रहेगा बस आराम से सुनना नोट्स बनाना और फिर लॉट की वीडियो पर प्रॉपर स्टैडी डेवलप करना फिर बताऊंगा कैसे सब्सक्राइब करना है तो तीन केटेगरी है जहां से बनते हैं पहला पॉइंट जला देख लो बिफोर प्रिपरेशन ऑफ ट्राइल बैस अगर आपका कोश्चन आइंटिफिकेशन की सेम है ट्राइल से पहले के रहर आपको पढ़ने से लगता है अगर यह ट्राइल से पह अगर है ठीवर कास्ति नॉम नॉर्मल में अगर यह तो सिंपली आपको स्टेट में लिग देना है तो हमें पर चेवर का सोघी आपको यह लूए तो फोर ब्रूब्स पर ज्याधा काम करने की ज़रूत है पर शेंश बोग इनका जो नेचर है वह मौडर एप्रोच लगा ऑ रिवर्स करो अंडर कास्ट है याद रखना सेंड मुए बात करेंगे आफटर ट्रायल बैलेंस बट बिफॉर फण एकॉट्ट करना होगा यहां पी भी statement है बट question में अच्छी से read करना है कई बार बोलता है when suspense account is open सर्थ तब entry suspense account के साथ होती है बट जब बोलता है when suspense account is not open वहाँ दिमाग लगीगा आपका दोनों को हम same treatment नहीं दे सकते तो यह ध्यान ना उस तरीकी से आपको prepare करना है थर्ड नमर पर आएंगे after filing on यही वो topic है जो बार बार पुछा जा रहा है क्योंकि यह relate करता है तो कोई भी accountant ऐसा नहीं हो सकता जिससे कोई भी कभी भी mistake ना हो चाहे हो Mr. Mrs. में हो जाए चाहे 550 से 500 में हो जाए amount की मेले error of omission हो commission हो compensating हो chances हमेशा होते है because we are a human being not a machine कि हमें जो software develop कर दिया गया as it is चलता रहेगा chances होते है emotions होता है न हमारे इंदर इसे problem है तो अगर after file account error आपने find out करी है in the next accounting period like ऐसा question identify कैसे करेंगे आपका illustration number 8 जो आईसा ही के module में है वो इसी पर बीज़िए वहां बताया गया है properly कि final account बनने के बाद error हुई है तो वहां पर जा करो कि आप with the help of profit and loss adjustment account इसको आपको use करना है तो यह तो मैंने बदाई types of question कि इस तरीके से बन सकते हैं अगर आपका question four marks में रहा तो four transition अगर 10 marks में रहा तो around around 10 transition बस यहां 10 marks में होने के पूरे chances आगे रिपीट कर रहा हूँ हाँ prediction नहीं करना चाहिए but rectification definitely 10 marks में eligible है तो आना भी चाहिए तो 10 marks के लिए आपको क्या करना है देखो यहां पिना सबसे बड़ा confusion कहां create होता है question mix up रहेगा इसमें बहुत सारी चीज़े होंगी लिए आपके बुक्के भी transition होंगे suspense account से भी होंगे और like final account के बाद का है तो after आपके पील एजिश्मेंट भी mention होगा तो इन सब को हमें समझने के लिए question practice करने के लिए चाहिए जो कि मैं कल तक आपके टेलिग्राम पर definitely post कर दोगा है ना मुझे याद रहेगा चिंदा ना करना तो यह हो जाएगा अब बता थी identification of question कैसे करें सर बहुत simple है question की हमें साथ starting line पढ़ेंगे या फिर question की end line पढ़ेंगे यह दो process है जहां से हम question को identify करेंगे अगर question after final account है तो आपको कहिंद का यह line लिखके देगा या फिर next accounting period दो में से कोई एक line जरूर question mention होगी उसके recording हमें perform करना है next point की बात करने हाँ तो प्रेक्टिस 8 से 4 आपकी पहले यह 12 question जो book में module में है पहले यही प्रेक्टिस कर रहे है इसके बाद कुछ question आपको telegram channel पे मिल जाएंगे जो कि मैं पूरी कोशिश करूंगा कि कल तक आपको मिल ही जाए आज आपको concept समझने हैं और कल कब सर कल पूरी कोशिश मॉनिंग जो मेरी 8 एम से बैचेश होती है उससे पहले पहले में टेलीगाम के पोस्ट कर दूँगा सो दैट जब कल की कलास होगी शाम 6 बेकी तब तो आपके सारी confusion दूर हो चुकी होंगी और अगर उन्हें से कुछ नहीं आया तो अगर नहीं आना है comment करना और मुझे बताना एक सार यह वाला topic रह गया तो यह सारी बाते तो हो गई अब सबसे important point आता सर पॉइंस टूबी कि remember देखो क्या चाहिए आपको ध्यान देनी सबसे पहली बात rectification मैं और आप मिलके प्रिपेर कर रहे हैं 10 मांस के लिए सबसे पहली बात है क्यों गोल रहो ऐसा क्योंकि अगर आपका mind state यह accept करता है चारी नंबर तो है तो फील नहीं आएगा आपको और अगर 10 मांस में आय सबसे पहला पॉइंट हमको क्या कवर करने वाले हैं पॉइंट मोवन हमें कभी भी rectification करना है तो जर्नल के format में होगा तो format करना है अब आप बोलेंगे इसमें तो कोई नहीं बात नहीं है यह तो हमें आता है बहुत अच्छी बात है जी आपको आता है बढ़ जया ध्यान द होता है जब हम घर पर प्रेक्टिस कर रहे होते हैं तो यह मेंशन नहीं करते मैं बात करो format के उपर के जिसकी बुक में आप वह जलन रेक्टिफिकेशन कर रहे हो तो यह अभी से हैविट डालो जितने भी कोशन करो तो आप कोशिश करो लए कि आपको फॉर्माट बनेंगे आज्यूम करो यह आपको फॉर्माट है डेट पॉर्माट बना लिए ठीक है तो आपको यहां लिखना चाहिए जर्नल इंदा बुक पूरा प्रॉपर लिखो और ध्यान रखो आपको सेगेंड पॉइंट पर नरेशन सर बहुत इंपॉर्ट है हम जब प्रैक्टिस कर रहे होते हैं ना तो हम ऐसे से करके छोड़ देते हैं है चीडिया और तोता और खेल रहे होते हैं गलत चीज है प्रैक्टिस अभी से करो बहुत सारे बच्चों ऐसा लगता सा एक्जामनेशन में फोर्ड क्या होगा सर कैसे पॉसिबल होगा क्यों जो चीज आपके हैबिट में नहीं है आप वहां पर भी आपको चीज़ें आ रही होंगी मैं जानता हूं आपको आएंगी अब आ रही है तो आपके स्पीड करके आना है अब सब्सक्राइब क्या है कुछ अब देखते होंगे जहां पर कुछ ट्रांजिक्शन ऐसे होते होंगे जिनको कंप्लीट करने के बाला है कि रेक्टिफिकेशन आपने इस फॉर्मैट में कंप्लीट कर दिया उसके बाद आपने हेडिंग लिखनी है नोट्स बाइसन पर दीफिकीशन बजाएं जो थोड़ी से डिफरेंट में फ्रूर सा काम करना हो तो आपको आकर नोट्स लिखके पाइन नबर वन लिख देना और जो गडय के बेसे में और बागे सारी वालों से और सर आप से वैसे भी हो पॉइंट नमर फोर की बात यहां पी आपको सब्सक्राइब और प्रॉफिटल लॉस एडजस्ट्मेंट एकाउंट कभी यूज करना है न यह पता होना चाहिए बहुत बच्चों से विच्टेक होती है और बहुत बार होती कई बार ऐइसे भी ट्रॉण से मनेंगे लएक जब आफटर फाइनल अकाउंट होगा इक्जैक्तीं नाम बोलरा हुआ। मैं आफटर फाइनल अकाउंट होगा और और अगर ओवर कास्ट अंडर कास्ट है तो सिंगल इंट्री में सस्पेंस एकांट पीन एडिश्मेंट कांट दोनों आएगा उसका ना आपको कॉंसेप्ट और रीजन पता होना चाहिए वीडियो रहेगा डिस्क्रिप्शन में आराम से बैठके दीना पूरी गंटी क्लास कर जो कि बहत इंपॉर्टन भाम हम देखं़ आप यह सुस्टीक कौन से मौन की बात कर रहा हूं yoga राओν को डबल करना होता है यही बाजना होगा रटाफिकेशन नहीं चलाना तो यह दो काम करने के बाद एक बात मेरी और सुन लो फिर इस वीडियो को इस क्लास को आज के लिए कंप्रीट करते हैं लोग देखो आपने क्या करना है सबसे पहले रेक्टिफिकेशन की इंट्री पास कर देनी है रेक्टिफिके से काउन तो आज से बनाना सीख लो है ना इसके लिए वेट मत करो कि एक्जामनेशन का टाइम जब आएगा भाई तेरा भाई तभी सारा चीर के रख देगा नहीं जी बिलकुल नहीं आज से जो भी इलस्टेशन प्रेटल कोशन में आपके सेलुशन दिए गए हैं सीख लि यह हमें बहुत अच्छे समझ में आना चाहिए जब यह समझ में आ जाए तो इस वीडियो कंप्रीट अब यह वीडियो आलमुस्ट कंप्लीट कर रहा हूं कंप्रीट करने के बाद आपको जाने डिस्क्रिप्शन में जो वीडियो के लिंक दिये हैं आराम से प्रण करो क्राम से मैंने समझा क्या क्या चीज़ें तो मिलता हूं कल की वीडियो में तब तक के लिए शांदार रहो और आज की आज ही काम केंप्लीट कर लेना